तो देखिए अकिलेश यादव विधाईकी के साथ अब नेता प्रतिपक्ष से भी इस्तीफा दे चुके हैं ऐसे में चर्चा इस बात की होने लगी है कि अब शिवपाल यादव को नेता प्रतिपक्ष की कुरसी मिल सकती है यानि अब विधानसभा सत्र के दौरान मुख्यमं अधरी योगी के सामने शिवपाल यादव होते हैं तो विधानसभा का नजारा कैसा होता है देखिए रिपोर्ट में कि अधरी कभी नहीं रुके होंगे तूंकि नको डर लगता था पता नहीं कर हड़ जाएं कब बबानी चाचा कब कुरसी हातिया लें लोगसभा चुनाओं में बेहतरीन प्रदर्शन के बाद अखलेश यादव ने विधाय की छोड़ दी नेता प्रतिपक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया और दिल्ली की राज नीती में सक्रिय हो गए लेकिन इस इस्तीफे के बाद सबसे बड़ा सवाल है क्या नेता प्रतिपक्ष की कुरसी पर शिर्पाल बैठेंगे? क्या अखलेश यादव चाचा को कमान चौपेंगे? क्या विधान सभा में योगी के सामने शिर्पाल होंगे? योगी अखलेश यादव के स्टीफे से चर्चा इस बाद की शुरू हो चुकी है जब ZM योगी ने चाचा शिर्पाल को लेकर चुटकी ली थी आपने शुपाल जी आपने अगर ये इमला सत्ता में रहते वे भतीजियों को पढ़ाया होता न तो संभवता कुछ अनदाता किसानों का हिद्ध हो गया होता लेकिन भतीजा है कि सुनने को तयारी नहीं आपकी बात को पदानी चाचा का कुरसी आतिया लें यूपी विधान मंडल में बात किसानों के मुद्दे पर हो रही थी सीम योगी सरकार के काम गिना रहे थी लेकिन जब शिर्पाल यादव का नाम आया तो सदन का माहोल खिल खिला उखा हाला कि तब शिर्पाल यादव सिर्फ विधायक थे लेकिन अब उनके कंधे पर नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी लदने वाली है तावा है कि अखिलेश यादव जब दिल्ली की राजनीती में पूरी तरह से एक्टिव हो जाएंगे तो यूपी की कमान वो चाचा शिर्पाल यादव को सौंपतेंगे जिसमें सबसे बड़ा पत नेता प्रतिपक्ष का है हाला कि अभी इस बात की पुष्टी नहीं हुई है सिर्फ कयास और संभावनाओं का बाजार कर्म है माना जा रहा है कि अगले महिने विधान मंडल का सत्र बुलाया जाएगा सत्र में अध्या देशों को मंजूरी दिलाई जाएगी पिछला सत्र दो से दस परवरी तक चला था इस बार शिवपाल हो सकते हैं नेता प्रतिपक्ष यानि सिर्फ एक महिने का इंतजार और फिर यूपी विधान मंडल में अखिलेश की जगे शिवपाल यादव हो सकते हैं जिनका मुक्यमंत्री योगी अधित्यनाथ से होने वाला है और इस पल का इंतजार यूपी की जनता बे सबरी से कर रही है विरो रिपोर्ट विर्जेटी तो देखें मुक्यमंत्री योगी अधित्यनाथ आज कानून विवस्था पर बैठक लेने जा रहे हैं शाम साथ बजे बेहत महतपून ये बैठक होगी जहां पुलिस और प्रशासन के आला अधिकारी शामिल होगी अगामित वहारों और कानून विवस्था को लेकर ये महतपून बैठक आज होने जा रही है ADG जोन, मंडला यूट, पुलिस कमिशनर, सभी IG और DIG वर्चुली इस बैठक से जुड़ेंगे साथी, CDO, नगरायुत और CMO भी मुक्यमंत्री की इस बैठक में जोनने वाले हैं आपका रिपरेटन, परिवहन, विभाग के ओफिसर्स भी इस बैठक में हैं उदर कुवेट में हुए भीष्ण अगनी कांट में उननचास लोगों की आख से चुलस कर मौत होगी हाथसे में बनने वाले लोग जिनमें सबसे ज़ादा भारती हैं 41 और इस घटना के बाद भारत सरकार की ओर से तक काल कुवेट की सरकार से सबपर किया गया गायलों के शिग्र एलाज के लिए कहा गया इस बीच प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने खुवेट चैर में आग लगने की दुरघटना के मद्दे नजर स्थेते की समिक्षा के लिए एक बैठक की अध्यक्षता की जिसमें भारते मूल के लोग प्रभावित हुए हैं प्रधान मंत्री ने खुवेट में आग लगने की दुरघटना में हुई लोगों की मौत पर शोक व्यक्षत किया प्रधान मंत्री मोधी ने शोक स्तम्त परिवारों के प्रती अपनी संबेदनाईं व्यक्षत की गायलों के श्रीगर स्वस्त होने की प्राथना की मुई पीएम मोडी में प्रधान मंतरी राश्ची राहत कोश से प्रतेक मृतक के परिजनों को दो दो लाख रुपे की अनुग्रे राश्ची दिये जाने की बात कई है गायलों को पचास अजार रुपे की मदद दी जाएगे